क्या आपने कभी सोचा है जब हम सोते हैं तो हमारे शरीर में क्या होता है? हम में से ज़्यादातर लोग ये मानते हैं कि अच्छी नींद लेने से हम ज़्यादा बेटर फील करते हैं और कोई शायद ही इसके पीछे का कारणों को जानता होगा। नमस्कार, मैं डॉक्टर सिमरन मल्होत्रा और आप देख रहे हैं betterlifeyoga. मैं आपको बताऊंगी कि अच्छी नींद आपके लिए क्यों फ़ायदेमंद है और आप क्या ऐसा करें कि आपको जल्दी नींद आ जाए। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। अब हम बात करेंगे नींद क्या है। हम रोज़ रात को निश्चित समय पर सोते हैं और निश्चित समय पर उठते हैं। पूरा दिन काम करने से शरीर में थकान होती है और जिससे हमारे शरीर को आराम की ज़रूरत है, इसलिए हम सो जाते हैं। ये नींद हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये हमारे सर्केडियन रिदम या दिमाग में से बॉडी क्लॉक का द्वारा नियंत्रण की जाती है। बॉडी क्लॉक पूरे दिन का काम करती है और रात को मेलाटोनिन का उत्पादन ज़्यादा करती है। जब सुबह जागते हैं तो ये मेलाटोनिन का प्रोडक्शन बंद कर देती है। हम सोते क्यों हैं? नींद में सबसे इम्पोर्टेंट है यादों को संजोना। दिन के समय हमारा दिमाग बहुत ज़्यादा नॉलेज गेन करता है, यानी बहुत सारी नॉलेजेस को इकट्ठा करता है। इस नॉलेज को याद रखने के लिए यह स्टोर करना बहुत ज़रूरी है। इस पूरी प्रक्रिया के चार चरण या चार फेजेस होते हैं। रात भर सारी नॉलेज शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म मेमोरी में शिफ्ट होती है, जिसे कंसोलिडेशन कहा जाता है। रिसर्चर्स ने कहा है एक अच्छी नींद के बाद याददाश्त को बनाए रखने के लिए और कामों को और बेहतर करने के तरीके से हमें नींद लेना बहुत ज़रूरी है। सोने से आपकी मसल्स यानी मांसपेशियां रिलैक्स हो जाती हैं, टिश्यू को रिकवरिंग मिल जाती है, हार्मोन्स बैलेंस हो जाते हैं, इसलिए नींद बहुत ज़रूरी है। हमें नींद क्यों आती है, आइए इस बारे में बात करते हैं। नींद आने का काम हमारे शरीर में एडिनोसिन नाम का न्यूरोट्रांसमीटर ही करता है। ये ही बताता है हमारे टिश्यू और न्यूरॉन्स को कब सोना है और कब जागना है। जब हम जाग या उठ जाते हैं, धीरे धीरे एडिनोसिन की मात्रा बढ़ने लगती है और पूरे दिन के बाद रात को एडिनोसिन की मात्रा ज़्यादा हो जाती है और नींद आने लगती है। जो लोग एग्ज़ाम और प्रोजेक्ट्स को पूरा करने के लिए रात को जागते हैं, वो लोग कैफीन जैसी चीज़ का सहारा लेते हैं, जिससे एडिनोसिन का प्रभाव कम हो जाता है और नींद हमसे दूर हो जाती है।
नींद के दौरान क्या होता है? एक बार जब न्यूरॉन्स हमारे शरीर को सोने का सिग्नल देते हैं तो हम नींद के चार फेसेस से गुजरते हैं। पहला और दूसरा फेस में हम नींद हल्की हल्की आती है। इसमें हार्ट बीट नॉर्मल हो जाती है, सांसें धीमी हो जाती हैं और बॉडी का टेम्परेचर कम हो जाता है। तीसरे फेज़ में गहरी नींद में आने लगते हैं। हमारी बॉडी की मसल्स, बोन्स सब रिकवर होने लगती हैं। चौथे फेज़ में सपने देखते हैं। इसमें हमारे दिमाग और आँखों को साथ साथ बहुत तेज़ी से कोऑर्डिनेट करते हैं। अगर हम ना सोए तो क्या होगा? ना सोने के कारण थकान और चिड़चिड़ापन, एक नींद स्किप होना तो इतना नुकसान नहीं होगा, पर अगर रोज़ यही चले तो बहुत सी बीमारियों के हम शिकार बन सकते हैं। इंसोम्निया, ओबेसिटी, हार्ट की प्रॉब्लम्स, बी पी, डायबिटीज़, थायराइड ऐसी और बहुत सी बीमारियां हैं। क्या कोई तरीका है जिससे तुरंत नींद आ जाए? जी हाँ, इसका जवाब है हाँ। यदि आप या आपके आसपास कोई भी तनाव या कोई अन्य वजह से नींद नहीं आ पा रही हो तो उस इंसान को एक से दो मिनट को नींद दिलाने के लिए एक आसान तरीका आजमाना चाहिए। चार सात आठ मीन्स फोर सेवन एट। ये सांस लेने के लिए एक टेक्निक है जिसमें चार सेकंड के लिए गहरी सांस लेना, सात सेकंड तक रोकना और आठ सेकंड में धीरे धीरे सांस छोड़ना शामिल है। ऐसे सांस लेने से चिंता, तनाव कम होता है और नींद जल्द आ जाती है। इस टेक्निक को अंधेरे कमरे में करिए, आपको यकीन हो जाएगा कि ये टेक्निक गलत नहीं है। आशा करती हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ भी आपको वीडियोस बनवानी है या जब आपको उसमें कोई आपको परेशानी है, डिसीज़ेस हैं तो कमेंट करें। धन्यवाद।